YouTube channel pariksha sahpathi में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। जैसे कि आपको पता ही है बच्चों, अब हम टेस्ट कर रहे हैं। जो क्लासेस हमने कर ली उन्हीं से क्वेश्चन आपके टेस्ट में है, वही क्वेश्चन आपको टेस्ट में दिए गए हैं। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए अपने पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अपने पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हर क्वेश्चन के लिए आपको आंसर बताने के लिए 10 सेकंड का समय मिलता है। 10 सेकंड में आपको अपना आंसर बताना होता है। चलिए पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा जो पहला क्वेश्चन है, तैमूर लंग ने किस वर्ष में, किस वर्ष पर, किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया? किसमें, किसमें पूछा है? इसमें क्वेश्चन पूछा गया तैमूर जो लंग था उसने कौन से साल में भारत पर आक्रमण किया था? ऑप्शन ए 1350 ईस्वी, ऑप्शन बी 1600 ईस्वी, ऑप्शन सी 1398 ईस्वी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। 10 सेकंड का आपको समय मिला है, फटाफट से आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का हमारा क्या आंसर होगा? जो तैमूर लंग था उसने कौन से साल में भारत पर आक्रमण किया था? चलिए जो आपका टाइम था वो समाप्त हुआ। जो तैमूर लंग था उसने तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी क्या हमारा? तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत पर जो आक्रमण किया था वो किसने किया था? तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले गए अब हम अपने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन नेक्स्ट है लोधी वंश का, कौन से वंश का संस्थापक पूछा गया है? इसमें पूछा गया है लोधी वंश का संस्थापक कौन था? हमारा क्वेश्चन है लोधी वंश का संस्थापक कौन था? Option A Bahlol Lodi, option B Sikandar Lodi, option C Ibrahim Lodi, option D इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों बताइए जो लोधी वंश का संस्थापक था वो कौन था? लोधी वंश का संस्थापक आपसे पूछा है। 10 सेकंड का आपको समय मिलेगा, फटाफट से अपना आंसर बताइए। लोधी वंश का संस्थापक आपको बताना है कि लोधी वंश का संस्थापक कौन था। चलिए जो आपका टाइम था वो समाप्त हुआ। लोधी वंश का जो संस्थापक था, कौन से वंश का पूछा गया है? लोधी वंश का जो संस्थापक था बहलोल लोधी, ऑप्शन ए बहलोल लोधी जो था वो लोधी वंश का संस्थापक था। बहलोल लोधी ने लोधी वंश की स्थापना या फिर संस्थापक कौन था लोधी वंश का? बहलोल लोधी लोधी वंश का संस्थापक था। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब हम अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे। हमारा जो अगला क्वेश्चन है इसमें देखा गया है अगले क्वेश्चन में महमूद गजनी, महमूद गजनी किस वंश का था? जो महमूद गजनी है उसका वंश पूछा गया है कि कौन से वंश का था Mahmud Ghazni. Option A Yamini, option B Tughlaq, option C Ghulam, option D इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों बताइए जो महमूद गजनी था वो कौन से वंश का था? कौन से वंश का महमूद गजनी था आपको बताना है। दस सेकंड का आपको समय मिला है, फटाफट से अपना आंसर बताइएगा कि महमूद गजनी कौन से वंश का था। चलिए जो आपका समय था वो खमा खत्म हुआ, जो आपका टाइम था वो समाप्त हुआ। तो जो महमूद गजनी था, महमूद गजनी था वो यामिनी वंश का था। कौन से वंश का था? यामिनी वंश का था। जो यामिनी वंश का था कौन था? यामिनी वंश से जो ताल्लुक रखता था महमूद गजनी। यामिनी वंश किसका था? महमूद गजनी का जो वंश था वो यामिनी वंश था। ऑप्शन ए क्या हमारा राइट आंसर है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चले गए। हमारा अगला प्रश्न क्या है उसे देखते हैं। अगले प्रश्न में पूछा गया है शून्य की खोज किसने की? कोस की खोज पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है जो शून्य है जीरो, जीरो शून्य की खोज पूछा गया है इसमें शून्य की खोज किसने की? Option A Bhaskar, option B Aryabhata, option C Varahamihira, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपको उत्तर बताना है कि किसने शून्य की खोज की थी। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, अपना राइट आंसर बताना है, आपको सही उत्तर बताना है। आपको दस सेकंड का समय दिया जा रहा है, जल्दी से अपना उत्तर बताइए। जो शून्य की खोज थी वो किसने की?
चलिए, जो आपका टाइम था वो समाप्त हुआ। जो शून्य की खोज थी वो आर्यभट्ट ने की थी। किसने की थी शून्य की खोज? आर्यभट्ट ने। तो ऑप्शन बी आर्यभट्ट इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी आर्यभट्ट हमारा राइट आंसर है, सही उत्तर है। आर्यभट्ट ने शून्य की खोज की थी। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चले गए। हमारा अगला प्रश्न कौन सा है? हमारा प्रश्न है अगला जो आया है प्राचीन, क्या इसमें पूछा गया है जो हमारा क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में निम्न में से कौन सा विद्या अध्ययन का केंद्र नहीं था? जो क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन में पूछा गया है जो ये प्राचीन भारत में, प्राचीन भारत में निम्न में से कौन सा विद्या अध्ययन का केंद्र नहीं था? कि कौन सा अध्ययन का जो विद्या अध्ययन या फिर विद्या स्टडी का जो केंद्र नहीं था, आपको बताना है जिसमें विद्या अध्ययन नहीं होती थी। Option A Kaushambi, option B Takshashila, option C Vikramshila. इसमें पूछा गया था हमसे जो प्राचीन भारत है उसमें कौन सा विद्या का केंद्र नहीं था जिसमें विद्या अध्ययन नहीं की जाती थी, आपको वो केंद्र बताना है। Option A Kaushambi, option B Takshashila, option C Vikramshila, option D ये सभी। दस सेकंड का आपको समय मिलेगा, जल्दी से अपना उत्तर बताइएगा। आपका जो टाइम है वो स्टार्ट होता है अब, दस सेकंड आपको मिली है। चलिए, जो आपका समय था वो समाप्त हुआ। इसमें पूछा गया था जिसमें विद्या अध्ययन नहीं की जाती थी वो केंद्र बताना है, तो कौशाम्बी। कौशाम्बी क्या था? कौशाम्बी में विद्या अध्ययन नहीं होती थी, वो विद्या अध्ययन का केंद्र नहीं था। कौशाम्बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन हम इसका जो ऑप्शन ए है हमारा सही उत्तर है। ऑप्शन ए क्या है हमारा सही उत्तर है। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चले गए। हमारा जो अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन में दिया गया किस विदेशी यात्री ने, किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था? क्वेश्चन में क्या पूछा गया, किस विदेशी यात्री ने भारत का जो दौरा था वो सबसे पहले किया था?
तो बताइए बच्चों, जो भारत का दौरा था वो सबसे पहले कौन से विदेशी यात्री ने किया था? Option A Bhaskar, option B Megasthenes, option C Vasumitra, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि कौन सा व्यक्ति था, कौन सा यात्री था जिसने भारत का दौरा सबसे पहले किया। विदेशी यात्री आपको बताना है, विदेशी यात्री। चलिए जो आपका टाइम था वो स्टार्ट होता है अब। दस सेकंड का आपको समय मिला है, फटाफट से अपना उत्तर बताइएगा। चलिए जो आपका आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। इसमें विदेशी यात्री पूछा गया था, तो इसका जो सही उत्तर होगा, जो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी मेगास्थनीज। एक विदेशी मेगास्थनीज कौन था? जो सबसे पहला विदेशी यात्री था जिसने भारत का दौरा किया था, भारत का दौरा किया था मेगास्थनीज ने। विदेशी यात्री है मेगास्थनीज, एक विदेशी यात्री है जिसने भारत का दौरा सबसे पहले किया था। तो ऑप्शन ए बी मेगास्थनीज हमारा सही उत्तर है। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा जो अगला क्वेश्चन होगा, अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, किस व्यक्ति को द्वितीय अशोक कहा जाता है? हमारा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन सा व्यक्ति है जिसको द्वितीय अशोक कहा जाता है। द्वितीय अशोक आपको बताना है कि किस व्यक्ति को द्वितीय अशोक कहा जाता है। Option A Harshavardhana, option B Chandragupta Maurya, option C Samudragupta, option D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए बच्चों, कौन सा व्यक्ति है जो द्वितीय अशोक कहा जाता है, कौन से व्यक्ति को द्वितीय अशोक कहा जाता है? आपको दस सेकंड का समय मिला है, जल्दी से अपना उत्तर बताइएगा। चलिए जो आपका टाइम है वो स्टार्ट होता है अब। चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। इसमें पूछा गया था तो जो द्वितीय, कौन सा अशोक, जो द्वितीय अशोक है वो कौन से व्यक्ति को कहा जाता है? तो इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन ए हर्षवर्धन, इसका सही उत्तर होगा। हर्षवर्धन को क्या कहा जाता है? द्वितीय अशोक कहा जाता है। हर्षवर्धन को द्वितीय अशोक कहा जाता है। तो इसका ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर होगा।
चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चले गए, अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? हर्षवर्धन अपनी धार्मिक सभा कहाँ किया था? इसमें पूछा गया है जो हर्षवर्धन है उसने अपनी जो धार्मिक सभा थी वो कहाँ की थी? तो बताइए बच्चों, जो धार्मिक सभा थी हर्षवर्धन की वो कहाँ हुई थी? उस जगह का नाम पूछा गया है जहाँ पर हर्षवर्धन ने धार्मिक सभा की थी। Option A Prayag, option B Varanasi, option C Mathura, option D Peshawar. तो आपको सही उत्तर बताना है किसका, जो हर्षवर्धन है जिसे उसने जो अपनी जो धार्मिक सभा थी वो की थी, उस जगह का नाम बताना है जो जहाँ पर धार्मिक सभा हुई थी। किसकी? हर्षवर्धन ने जो धार्मिक सभा की थी उस जगह का नाम पूछा गया है कि वो सभा कहाँ, कौन सी जगह पर हुई थी। आपको 10 सेकंड का समय मिला है, जल्दी से अपना उत्तर दीजिएगा। चलिए जो आपका टाइम है वो स्टार्ट हो चुका है। चलिए जो आपका समय था वो खत्म हुआ। हर्षवर्धन जो था उसने जो अपनी धार्मिक सभा थी वो कौन सी जगह पर की थी? प्रयाग में की थी। ऑप्शन ए प्रयाग इसका सही उत्तर है। हर्षवर्धन की जो धार्मिक सभा हुई थी वो प्रयाग में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? प्रयाग में हुई थी। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा जो अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न में पूछा गया है मिहिर कुल, कौन सा कुल? मिहिर कुल का संबंध पूछा गया है कि जब मिहिर कुल है उसका संबंध किससे था? मिहिर कुल का संबंध बताना है आपको कि मिहिर कुल का संबंध था। ऑप्शन ए हून से, option B Kushan, option B क्या हमारा Kushan, option C Maukhari, option D Gupta. तो बताइए बच्चों जब मिहिर कुल का संबंध था वो किससे था? 10 सेकंड का आपको समय मिला है, जल्दी से अपना आंसर बताइए, मिहिर कुल का संबंध किससे था? चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। हमारा जो सही उत्तर होगा वो है मिहिर कुल का संबंध जो है वो हून से था। हून का संबंध किससे था? मिहिर कुल से। और मिहिर कुल का संबंध किससे था? हून से। तो इसका जो सही उत्तर होगा हून, ऑप्शन ए हून इसका सही उत्तर है। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अब हम हमारा जो अगला क्वेश्चन होगा इसमें पूछा गया बाण भट्ट किस सम्राट के राज दरबारी कवि थे? कौन जो बाण भट्ट है वो कौन से सम्राट के राज दरबारी कवि थे? आपको बताना है वो कौन सा सम्राट था जिसके राज दरबारी बाण भट्ट थे, जिसके राज दरबारी बाण भट्ट थे।
चलिए आपका जो पहला ऑप्शन है वो Kanishka, option B Kumar Gupta, option C Harshvardhan, option D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए बच्चों, कौन सा सम्राट था जिसके राज दरबारी कवि जो थे वो बाणभट्ट थे, या फिर जो बाणभट्ट थे वो कौन से सम्राट के राज दरबारी कवि थे? आपको जो सम्राट है उस सम्राट का नाम बताना है जिसके राज दरबारी कवि बाणभट्ट थे। आपका जो टाइम है वो स्टार्ट होता है अब दस सेकंड का आपको समय मिला है। जल्दी से अपना उत्तर बताइए कि बाणभट्ट कौन से सम्राट के राज दरबारी कवि थे। चलिए जो आपका टाइम था वो समाप्त हुआ। इसका जो सही उत्तर होगा, जो बाणभट्ट थे वो कौन से सम्राट के राज दरबारी कवि थे? हर्षवर्धन के। हर्षवर्धन वो सम्राट था जिसके राज दरबारी कवि जो थे वो बाणभट्ट थे, या फिर हर्षवर्धन के जो राज दरबारी कवि थे वो बाणभट्ट थे। हर्षवर्धन वो सम्राट था। इसका ऑप्शन सी हर्षवर्धन सही उत्तर होगा। हर्षवर्धन क्या है हमारा सही उत्तर है। चलिए अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, अपने अगले क्वेश्चन की ओर चले गए। चलिए जो हमारा क्वेश्चन है, हमारा क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाल विवाह की प्रथा आरंभ हुई थी कौन से विवाह की? इसमें पूछा गया है जो बाल विवाह है वो, जो बाल विवाह की जो प्रथा थी वो कब आरंभ हुई थी? कौन सी प्रथा? बाल विवाह की प्रथा पूछी गई है बच्चों। तो आपको बताना है जो बाल विवाह की प्रथा थी वो कौन से काल में आरंभ हुई थी? ऑप्शन ए गुप्त काल में, ऑप्शन बी कुषाण काल में, ऑप्शन सी मौर्य काल में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए बच्चों, जो बाल विवाह की प्रथा थी वो कौन से काल में आरंभ हुई थी? आपका जो टाइम है वो स्टार्ट होता है अब दस सेकंड का आपको समय मिला है, फटाफट से अपना उत्तर बताइए। बाल विवाह की जो प्रथा थी वो कौन से काल से आरंभ हुई थी? बाल विवाह की आपने प्रथा बतानी है कि वो कौन से काल से आरंभ हुई थी। चलिए जो इसका सही उत्तर होगा, बाल विवाह की जो प्रथा थी वो आरंभ हुई थी कौन से काल से? गुप्त काल में। जो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए गुप्त काल में इसका उत्तर होगा। बाल विवाह की जो प्रथा थी वो गुप्त काल में आरंभ हुई थी। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सोने के सर्वाधिक सिक्के किस काल में जारी किए गए? क्वेश्चन क्या है हमारा? क्वेश्चन में पूछा गया है जो सोने के, किसके, जो सोने के सर्वाधिक सिक्के हैं वो कौन से काल में जारी किए गए थे?
क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? जो सोने के सर्वाधिक सिक्के हैं वो कौन से काल में जारी किए गए थे? ऑप्शन ए गुप्त काल में, ऑप्शन बी कुषाण काल में, ऑप्शन सी मौर्य काल में, ऑप्शन डी हर्षवर्धन के काल में। तो बताइए बच्चों, जो सोने के सर्वाधिक सिक्के थे वो कौन से काल में जारी किए गए थे? इसमें पूछा गया जो सोने के सर्वाधिक सिक्के थे वो कौन से काल में जारी किए गए थे? आपको बताना है कि जो सोने के सर्वाधिक सिक्के थे वो कौन से काल में जारी किए गए थे। ऑप्शन ए गुप्त काल में, ऑप्शन बी कुषाण काल में, ऑप्शन सी मौर्य काल में, ऑप्शन डी हर्षवर्धन के काल में। आपको सही उत्तर बताना है, आपको 10 सेकंड का समय मिलेगा। जल्दी से अपना उत्तर बताइए कि जो सोने के सर्वाधिक सिक्के थे वो कौन से काल में जारी किए गए थे। चलिए, जो आपका समय था वो समाप्त हुआ। जो सोने के सर्वाधिक सिक्के थे वो गुप्त काल में जारी किए गए थे। कौन से काल में? गुप्त काल में सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के जारी किए गए थे। सोने के जो सर्वाधिक सिक्के थे वो गुप्त काल में जारी किए गए थे। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर होगा। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा जाता है? तो आपको वो गुप्तकालीन शासक बताना है जिसको कविराज कहा जाता है। जो कविराज है वो कौन से गुप्तकालीन शासक को कहा जाता है आपको बताना है। Option A Chandragupta Maurya, option B Kanishka, option C Samudragupta, option D Kumaragupta. तो बताइए बच्चों, कौन से शासक को कविराज कहा जाता है? कौन सा शासक है वो जिसे कविराज कहा जाता है? गुप्तकालीन का कौन सा शासक है जिसको कविराज कहा जाता है? 10 सेकंड का आपको समय मिलेगा, आपको सही उत्तर बताना है। चलिए, जो आपका समय है वो स्टार्ट होता है अब। 10 सेकंड का आपको समय मिल रहा है, 10 सेकंड का आपको समय मिलेगा, तो जल्दी से अपना उत्तर बताइए। चलिए, जो आपका टाइम है वो स्टार्ट होता है अब। 10 सेकंड आपको दी गई है।
चलिए जो इसका सही उत्तर होगा, इसमें पूछा गया था कौन से गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा जाता है। इसका जो सही उत्तर होगा, जो कविराज कहा जाता है वो शासक है समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त जो है वो गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा जाता है। समुद्रगुप्त इसका सही उत्तर होगा। समुद्रगुप्त को क्या कहा जाता है? कविराज भी कहा जाता है। समुद्रगुप्त को क्या? कविराज भी कहा जाता है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं अब हम। चलिए अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था? क्वेश्चन पूछा गया हमारा, गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था? क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? जो गुप्त राजवंश है वो किस लिए प्रसिद्ध था? तो बताइए बच्चों, जो गुप्त राजवंश है वो किस लिए प्रसिद्ध था? ऑप्शन ए साम्राज्यवाद, ऑप्शन बी कला एवं स्थापत्य, ऑप्शन सी राजस्व एवं भूमिकर, ऑप्शन डी ये सभी। तो बताइए जो गुप्त राजवंश था वो किस लिए प्रसिद्ध था? गुप्त राजवंश आपसे पूछा गया है कि वो किस लिए प्रसिद्ध था। ऑप्शन दिए गए आपको साम्राज्यवाद, कला एवं स्थापत्य, ऑप्शन सी राजस्व एवं भूमिकर, ऑप्शन डी ये सभी। तो आपको बताना है जो गुप्त राजवंश था वो किस लिए प्रसिद्ध था। आपको दस सेकंड का समय मिला है, फटाफट से अपना उत्तर बताइए, गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था? चलिए जो आपका समय था वो खत्म हो गया। जो गुप्त राजवंश था वो कला एवं स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध था। किसके लिए प्रसिद्ध था? कला एवं स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध था। गुप्त राजवंश कला एवं स्थापत्य के लिए प्रसिद्ध था। तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। कला एवं स्थापत्य क्या है इसका सही उत्तर है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है?
अगले क्वेश्चन में दिया गया हमारा मुजरिस। क्या दिया गया है? जो मुजरिस किस राज्य का प्रमुख बंदरगाह था? क्वेश्चन में पूछा गया जो मुजरिस है वो कौन से राज्य का प्रमुख बंदरगाह था? जो मुजरिस है वो कौन से राज्य का प्रमुख बंदरगाह था? Option A Chera, option B Kadamba, option C Chola, option D इनमें से कोई नहीं। आपको सही उत्तर बताना है। जो मुजरिस है वो कौन से राज्य का प्रमुख बंदरगाह था? दस सेकंड का आपको समय मिलेगा बच्चों, फटाफट से अपना उत्तर बताइएगा। मुजरिस कौन से राज्य का प्रमुख बंदरगाह था? चलिए जो आपका टाइम है वो स्टार्ट होता है अब। दस सेकंड का आपको समय मिला है। चलिए जो आपका टाइम था वो खत्म हो गया। जो मुजरिस है वो कौन से राज्य का बंदरगाह है? चेर राज्य का। कौन से राज्य का? जो चेर राज्य का बंदरगाह है वो मुजरिस है। मुजरिस कौन से राज्य का बंदरगाह है? चेर राज्य का प्रमुख बंदरगाह है। तो ऑप्शन ए चेर इसका सही उत्तर होगा। चेर क्या है हमारा सही उत्तर है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है उसे देखेंगे। हमारा क्वेश्चन है गुप्त। क्वेश्चन क्या है हमारा? जो गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? क्या पूछा गया है? जो गुप्त वंश है उसका संस्थापक पूछा गया है कि गुप्त वंश का जो संस्थापक है वो कौन था? Option A Srigupta, option B Ghatotkacha Gupta, option C Chandragupta, option D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए बच्चों, जो गुप्त वंश का संस्थापक है वो कौन था? कौन से वंश का संस्थापक आपसे पूछा गया? गुप्त वंश का संस्थापक पूछा गया है। जो गुप्त वंश का संस्थापक था वो कौन था? तो बताइए बच्चों, जो गुप्त वंश का संस्थापक था वो कौन था? आपको ऑप्शन दिए गए हैं, दस सेकंड का आपको समय मिला है, फटाफट से अपना उत्तर बताइए। गुप्त वंश का जो संस्थापक था वो कौन था? चलिए जो आपका टाइम है वो स्टार्ट होता है अब। दस सेकंड का आपको समय मिला है, जल्दी से अपना उत्तर बताइए। गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? चलिए जो आपका टाइम था वो समाप्त हुआ। जो गुप्त वंश का संस्थापक था, कौन से वंश का? गुप्त वंश का जो संस्थापक था वो श्रीगुप्त था। श्रीगुप्त कौन से वंश का संस्थापक था? गुप्त वंश का। जो गुप्त वंश का संस्थापक था वो श्रीगुप्त था। और श्रीगुप्त कौन सा वंश का संस्थापक था? वो गुप्त वंश का था। क्वेश्चन किसी भी तरह आ सकता है।
तो इसका जो ऑप्शन है श्रीगुप्त हमारा उत्तर होगा। गुप्त वंश का जो संस्थापक था वो श्रीगुप्त है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया हमारा गुप्त शासकों की सरकारी भाषा थी। कौन से शासकों की? जो गुप्त शासक थे उनकी सरकारी भाषा पूछी गई है। कौन सी भाषा? सरकारी भाषा पूछी गई है। सरकारी भाषा उनकी कौन सी थी? उनकी जो गुप्त शासक थे उनकी सरकारी भाषा थी। Option A Pali, option B Sanskrit, option C Hindi, option D Prakrit. तो बताइए बच्चों, जो गुप्त शासक थे उनकी जो सरकारी भाषा थी आपको बतानी है। गुप्त शासकों की सरकारी भाषा कौन सी थी? आपका जो टाइम है वो स्टार्ट होता है अब। दस सेकंड का आपको समय मिला है, जल्दी से अपना उत्तर बताइए। गुप्त शासक की जो सरकारी भाषा थी वो आपको बतानी है, तो फटाक से अपना उत्तर दीजिए। जो गुप्त शासक थे उनकी जो सरकारी भाषा थी वह कौन सी थी? चलिए, जो गुप्त शासक थे, जो उनकी सरकारी भाषा थी किनकी? जो गुप्त शासक थे उनकी जो सरकारी भाषा थी वो संस्कृत थी। कौन सी भाषा? संस्कृत उनकी सरकारी भाषा थी। तो क्वेश्चन इसका जो ऑप्शन बी संस्कृत जो थी वो गुप्त शासकों की कौन सी भाषा थी? सरकारी भाषा थी। जो गुप्त शासक थे उनकी जो सरकारी भाषा थी वो संस्कृत थी। संस्कृत उनकी क्या थी? संस्कृत उनकी सरकारी भाषा थी। किनकी? गुप्त शासक की जो सरकारी भाषा थी वो संस्कृत थी। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया है प्राचीन कौन सा? जो प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एक लिपि दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी? इसमें जो लिपि पूछी गई है, कौन सी लिपि पूछी गई है आपसे? जो दाईं ओर से बाईं की ओर लिखी जाती है, दो दाईं से शुरू होकर बाईं की तरफ को चलती है, तो दाईं ओर से बाईं की ओर कौन सी लिपि लिखी जाती है आपको उत्तर बताना है। Option A Kharosthi, option B Sharda, option C Nandnagari, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपको क्या बताना है? वो लिपि बतानी है जो दाईं ओर से बाईं की ओर लिखी जाती है। आपको दस सेकंड का समय मिला है, फटाक से अपना उत्तर बताइए। दस सेकंड आपको मिली है।
उत्तर बताने के लिए आपको 10 सेकंड का समय दिया गया है, तो जल्दी से बताइए वो लिपि जो दाईं से बाईं की ओर लिखी जाती है। चलिए, जो आपका टाइम था वो समाप्त हुआ। जो लिपि दाईं से बाईं की ओर लिखी जाती है वो खरोष्ठी लिपि है। कौन सी लिपि? खरोष्ठी लिपि जो है वो दाईं से बाईं की ओर लिखी जाती है, दाईं से बाएं की ओर लिखी जाती है। इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन ए खरोष्ठी, इसका सही उत्तर है। खरोष्ठी क्या हमारा सही उत्तर है, ऑप्शन ए खरोष्ठी हमारा सही उत्तर है। चलिए अपने अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? भीम बेतका किसके लिए प्रसिद्ध है? इसमें पूछा गया है जो भीम बेतका, क्या पूछा गया है? जो भीम बेतका है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? क्वेश्चन में पूछा गया है जो भीम बेतका है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए खनिज, ऑप्शन बी सोन नदी का उद्गम स्थल, ऑप्शन सी गुफाओं के शैलचित्र, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए बच्चों, जो भीम बेतका है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? 10 सेकंड का आपको समय मिला है, फटाक से अपना उत्तर बताइए। आपका टाइम स्टार्ट हो चुका है। भीम बेतका किसके लिए प्रसिद्ध है? चलिए, जो आपका टाइम था वो समाप्त हुआ। इसका जो सही उत्तर होगा, जो भीम बेतका है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? गुफाओं के शैलचित्र के लिए। गुफाओं के शैलचित्र के लिए कौन प्रसिद्ध है? भीम बेतका। भीम बेतका में भीम बेतका गुफाओं के शैलचित्र के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे अब हम अपने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राचीन भारत में व्यापारियों का निगम था? क्वेश्चन में पूछा गया है क्या निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राचीन भारत में व्यापारियों का निगम था? तो व्यापारियों का जो निगम था प्राचीन भारत में आपको बताना है। ऑप्शन ए परिषद, option B MoneyGram, option C अष्टदिग्गज, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए बच्चों, प्राचीन भारत में जो व्यापारियों का निगम था वो क्या था? कौन सा निगम था जो प्राचीन भारत में व्यापारियों का निगम था? 10 सेकंड का आपको समय मिला है, फटाक से अपना उत्तर बताइए। व्यापारियों का निगम बताना आपको जो प्राचीन भारत में होता था।
चलिए, जो आपका समय था वो समाप्त हुआ। इसका जो सही उत्तर होगा, जो प्राचीन भारत में व्यापारियों का निगम था वो मनीग्राम था। ऑप्शन बी मनीग्राम इसका सही उत्तर होगा। मनीग्राम क्या है इसका सही उत्तर है? ऑप्शन बी मनीग्राम इसका उत्तर है। मनीग्राम क्या था? व्यापारियों का निगम था। प्राचीन भारत में जो व्यापारी थे उनका निगम मनीग्राम था। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। चलिए, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अगर वीडियो अच्छी लगी हो आपको तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल pariksha sahpathi को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो मिलती रहे। Thank you.